तो हम एक रिकॉर्डिंग कर रहे हैं छोटी सी। <clears throat> देखिए, हम अपने पास <clears throat> जब इंड एएस अप्लाई करते हैं बिजनेस कॉम्बिनेशन के, तो हमने कहा बिजनेस कॉम्बिनेशन के अंदर हमें अपने पास कंसोलिडेशन करनी पड़ती है, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनानी पड़ती है। क्या कंसोलिडेटेड प्रॉफिट एंड लॉस भी बनाना पड़ता है? हाँ, मैंने भी डिस्कस नहीं किया। क्या कंसोलिडेटेड कैश फ्लो भी बनानी पड़ती है? हाँ, मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं किया। क्या सोकी भी बनानी पड़ती है? हाँ, मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं किया। इसका मतलब हमने सिर्फ कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाने की बात करी। ये कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट कब बन सकती है? <clears throat> या तो ऑन एक्विजिशन डेट बन सकती है, भाई जिस दिन आपने सब्सिडरी को अक्वायर किया उसी दिन बन सकती है, या कब बन सकती है बताओ जरा, या कब बन सकती है? पोस्ट एक्विजिशन, यानी पोस्ट के साथ ही कहीं कंफ्यूज हो जाएंगे, आफ्टर एक्विजिशन डेट। तो जो भी एक्विजिशन डेट है उसके बाद भी बन सकती है। <clears throat> है क्या है? है तो एक सपना ही। इसका मतलब हम लोग कर क्या रहे हैं, हम पेरेंट के साथ सब्सिडरी को जोड़कर देख रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। हम पेरेंट के साथ सब्सिडरी को जोड़कर देख रहे हैं। <clears throat> मुझे बताइए एक्विजिशन डेट्स पर अगर हम कंसोलिडेट करते हैं, क्या मैंने अभी तक ऑल क्वेश्चंस जो मैंने आपको अभी तक एग्जांपल्स लिए, ऑल एग्जांपल्स टिल डेट्स, क्या वो सभी के सभी ऑन एक्विजिशन डेट के थे? The answer is yes. मैंने दूसरा पार्ट कवर ही नहीं किया आपके साथ, तो यहां हम पहुंचे ही नहीं है। ऑन एक्विजिशन डेट हम जब ने बात करी तो मैंने आपको जो सिखाने का प्रयास किया, मैंने आपको कुछ कैलकुलेशंस सिखाने का प्रयास किया। मैंने कहा कुछ कैलकुलेशंस हैं for the sake of presentation also हमको बनानी पड़ती है। कौन कौन सी कैलकुलेशंस मैंने आपको सिखाई थी? मैंने एक आपको बताई statement of identifiable net assets, कि हमको एक तो ये स्टेटमेंट बनानी होती है। मैंने दूसरा आपको बताया कैलकुलेशन ऑफ गुडविल और जीबीपी। फिर मैंने आपको बताया calculation of non controlling interest. फिर मैंने आपको बताया calculation of consolidated reserves and surplus या कंसोलिडेटेड इक्विटी। मैंने आपको ये सब बताया। <clears throat> मुझे ये बताओ, इसके अलावा हमने एडजस्टमेंट्स में आपको कौन-कौन सी एडजस्टमेंट्स बताई? तो एडजस्टमेंट में मैंने आपको बताया कई बार entry not recorded on acquisition. क्या आपको याद है जब हम एंट्री मिस कर जाते थे तो एक entry not recorded on acquisition मैंने आपको सिखाया कि भाई अगर मान लो इन्वेस्टमेंट की एंट्री रिकॉर्ड होनी बंद हो गई है तो हम तब क्या करेंगे। फिर मैंने आपको बताया कि हम किस तरह से हमको रीवैल्यूएशन करना पड़ता है, revaluation of assets and liabilities. मैंने आपके साथ दूसरी बात ये कही, मैंने आपसे कहा हमारे पास अनरियलाइज्ड प्रॉफिट्स अगर हो तो हमने कहा उसे हम इग्नोर करते हैं। मैंने भी आपको बताया नहीं है वो इग्नोर क्यों करते हैं, लेकिन ये मैंने आपको लिखवा दिया था कि हम अपने पास उसको इग्नोर कर देते हैं। इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया था कि हमारा profit and loss of parent, या ऐसा कर दे <clears throat> consolidated P and L होगा, P and L of parent, consolidated cash flow होगी कैश फ्लो ऑफ पेरेंट, और सोकी जो होगी वो होगी सोकी of parent plus consolidation adjustments. तो मैंने आपको ये भी समझाया नहीं है, क्या आपको मैंने ये समझा दिया था? नहीं समझाया था। यहां तक हम पहुंचेंगे तो मेरे पास ये पार्ट खत्म होगा, फिर मैं एक्विजिशन डेट पर आऊंगा। ओके, जब मैंने statement of identifiable net asset बनाने के लिए आपको बोला तो मैंने आपसे कहा कि साहब इसके तीन पार्ट्स कर दो। कौन कौन से तीन पार्ट्स करते थे? एक तो हम कहते थे ऑन डेट ऑफ एक्विजिशन, दूसरा था पोस्ट एक्विजिशन जो कि हमारे पास इसके अंदर कभी भी नहीं आता क्योंकि आप ऑन एक्विजिशन डेट काम कर रहे हैं, और एक हमने आपसे कहा कि आपके पास टोटल हो सकता है। मैंने आपको इस स्टेटमेंट के अंदर एक बात और भी बताई थी, वो ये कि आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स में आइडेंटिफाइबल का मतलब क्या है। Identifiable means which is separable, जो कि सेपरेट हो सकता है अदर एसेट्स के साथ, and which can be sold, capable of being sold. कौन ऐसा है विच इज नॉट आइडेंटिफाइबल? कौन ऐसा है विच इज नॉट आइडेंटिफाइबल? तो हमने कहा गुडविल, प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस और इस तरह के फिक्टिशियस जो एसेट्स हैं उनको मैंने कहा ये तो आप इंटर से ही जानते हैं कि these are not assets. Interesting बात तो सिर्फ क्या थी, गुडविल बोली मैंने आपके साथ। तो अगर कभी भी गुडविल हमारे पास होगी तो क्या मैं अपने पास आईएनए में रिड्यूस कर दूंगा? देयरफॉर अगर if goodwill of S limited is given, अगर क्वेश्चन में गुडविल हो तो आप क्या करेंगे, eliminate it in Sina. हालांकि मैंने कोई भी क्वेश्चन इसका आपको अभी तक कराया नहीं है, ठीक है। तो जिसका क्वेश्चन नहीं कराया क्या मैं उसे गोला लगा लूं ताकि मैं अगला एग्जाम्पल ड्राफ्ट करते वक्त इसका ध्यान रखूं कि मुझे ये पॉइंट डालना है। ओके, <clears throat> फिर मैंने आपसे कहा हम जब कैलकुलेशन करते हैं एनसीआई का, तो एनसीआई की कैलकुलेशन के दो तरीके हैं। वो दो तरीके कौन-कौन से हैं? एनसीआई हो सकता है एट फेयर वैल्यू जो कि हमारी फर्स्ट प्रेफरेंस है, या ये हो सकता है एट पीएसएनए, जहां पर आप फर्स्ट प्रेफरेंस फॉलो नहीं करते हो वहां पर आप सेकंड प्रेफरेंस लगाते हो। पीएसएनए में हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? हम सीना से आईएनए उठा लेते हैं, जो अपने पास आईएनए होंगे, मल्टीप्लाई कर देते हैं एनसीआई का शेयर। एनसीआई का मतलब क्या हो गया? जो आपके पास शेयर नहीं है, share not held by parent. मैंने नोट्स में कहीं पर ये वर्ड not नहीं लिखा हुआ, इसलिए कुछ बच्चों की क्वेरी आई थी मेरे पास कि सर आपने लिखा है एनसीआई में शेयर हेल्ड बाय पेरेंट्स, तो आप उसको प्लीज रेक्टिफाई कर लेना नोट्स के अंदर। एनसीआई मतलब shares not held by parent, जो पेरेंट के द्वारा शेयर्स हेल्ड नहीं है। फिर मैंने आपसे कहा फेयर वैल्यू में कोई दिक्कत नहीं है, number of shares not held by parent, not held by parent को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? फेयर वैल्यू, जो कि सवाल में गिवन होनी चाहिए। अपने आप मत दिमाग दौड़ाना शुरू कर देना। मैंने ये भी कहा था कभी-कभी हमें यूनिटरी मेथड भी लगाना पड़ जाएगा। कब लगाना पड़ जाएगा यूनिटरी मेथड? जहां पर क्वेश्चन में fair value is missing but question आपको कहता है कैलकुलेट करो एनसीआई एट फेयर वैल्यू, तो आपको ऐसे स्थिति में यूनिटरी मेथड भी लगाना पड़ जाएगा। जब बारी आई थी गुडविल और कैपिटल रिजर्व कैलकुलेट करने की, तो मैंने आपसे कहा था कि आपको अपने पास इसे कैलकुलेट करने के लिए क्या करना चाहिए। इन्वेस्टमेंट्स को, जो आपकी सब्सिडरी में इन्वेस्टमेंट्स हैं उसमें हम लोगों को क्या जोड़ देना चाहिए? एनसीआई, जो भी होगा, चाहे फेयर वैल्यू का हो चाहे पसना का हो, उसमें जोड़ देना चाहिए। और क्या माइनस कर देंगे उसमें से? आईएनए माइनस कर देंगे। और हम जब ये माइनस करेंगे तो क्या निकल कर आएगी? या तो गुडविल निकल कर आएगी या जीबीपी निकल कर आएगा। <clears throat> Goodwill आएगी तो बैलेंस शीट में जाएगी, लेकिन अगर जीबीपी निकल कर आएगा तो हमने आपके साथ एक चर्चा की थी कि भाई आप उसको चेक करेंगे, आप रिव्यू करेंगे। क्या रिव्यू करेंगे? अपने प्रोसीजर्स को रिव्यू करेंगे। और प्रोसीजर्स को रिव्यू करके भी अगर मान लीजिए जीबीपी आता है तो आप उसको कहां डाल देंगे? ओसीआई में। ओसीआई से कहां डाल देंगे? कैपिटल रिजर्व में। और अगर मान लीजिए आपको लगता है ये not reliable है, ये थियोरेटिकल पॉइंट है, आप इसको चेक नहीं कर सकते हैं सवालों में, आप थियोरेटिकली कोट करना पड़ेगा तो वहां लिखेंगे कि अगर ये रिलायबल नहीं है तो आप जीबीपी को कहां भेज देंगे? जीबीपी को आप डायरेक्टली कैपिटल रिजर्व में और वहां से बैलेंस शीट में भेज देंगे।
<clears throat> यहां मैंने आपको बताया था कि हमारा एक कार्व आउट नंबर दो है। कार्व आउट नंबर दो ये है कि हम अपने पास जीबीपी को इंटरनेशनली कहां भेज देते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस में एज अदर इनकम, जो कि इंडिया में हम लोग नहीं करते हैं। <clears throat> मैंने इसका नोट एक बच्चे ने मुझे कहा था, मैंने नहीं लिखवाया हुआ, एक बार चेक कर लेना क्या मैंने कार्व आउट नंबर दो का नोट आपको लिखवाया हुआ है कि नहीं लिखवाया हुआ। नहीं लिखवाया होगा तो मैं इसको भी लिखवा दूंगा। <clears throat> समझाया तो हुआ है, नोट लिखवाया कि नहीं लिखवाया ये मुझे किसी बच्चे ने कहा था नहीं लिखवाया हुआ। कंसोलिडेटेड इक्विटी कुछ नहीं है, ये जो आपके पास पेरेंट का इक्विटी होती है plus minus rectification of errors plus capital reserve अगर कोई आएगा तो ये कंसोलिडेटेड इक्विटी निकल कर आती है। ये कोई लंबी चौड़ी कैलकुलेशन नहीं होती है। ओके, तो मैं आपको इसका नोट अभी लिखवा दूंगा। लाल निशान मतलब ये कि मैं इस पर कुछ काम करना है। अच्छा, entry not recorded on acquisition के बारे में जब हमने बात करी तो मैंने आपको इसे समझाने के लिए कहा, पहले तो हमने कहा कॉस्ट का मीनिंग समझो कि कॉस्ट का मीनिंग क्या है। तो जब मैंने आपको कॉस्ट का मीनिंग बताया था तो कॉस्ट के अंदर मैंने क्या-क्या बातें बताई थी। मैंने कहा या तो आप कैश दे सकते हैं या अदर एसेट्स दे सकते हैं, तो इसको तो फेयर वैल्यू पर आप ले लीजिएगा इन कंसिडरेशन कि आप कॉस्ट में फेयर वैल्यू पर ले लेना। कई बार आप एक्सचेंज करते हो तो एक्सचेंज ऑफ शेयर्स अगर होंगे तो आप उसको भी फेयर वैल्यू पर ले लेना कॉस्ट के अंदर। मैंने कभी-कभी कहा डेफर्ड कंसिडरेशन होती है जो कि देनी तो पक्का होती है पर डिलेड होती है, तो मैंने कहा इसको आप प्रेजेंट वैल्यू ले लोगे इसकी कॉस्ट पर। और एक मैंने कहा कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन होती है जो अनसर्टन होती है और डिलेड भी होती है, मैंने कहा इसको आप फेयर वैल्यू पर ले लोगे इन कॉस्ट्स। फिर मैंने आपको ये कहा था कि हम अपने पास जब जब भी सब्सिडरी का जन्म होता है, मैंने कहीं और बता रखी है बात ये, जब जब भी सब्सिडरी का जन्म होता है क्या अर्लियर लॉट को रीवैल्यू करना जरूरी है? अर्लियर लॉट को हम रीवैल्यू जरूर करते हैं जब जब सब्सिडरी का जन्म होता है। तो अगर मान लीजिए ये एंट्री मिस कर देते हैं तो आपको इसे रेक्टिफाई करना पड़ता है। एंट्री क्या होती है? Investment account debit to cash, to share capital, to security premium, to deferred consideration, to contingent consideration. Deferred consideration आपकी फाइनेंशियल लायबिलिटी में, अदर फाइनेंशियल लायबिलिटी में आती है, इसकी कंपाउंडिंग करनी पड़ती है बाद में। कंपाउंडिंग का मतलब होता है ब्याज लगा लगा करके, लगा लगा करके दिखाना। कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन को आप हमेशा पहले इसे दिखाते कहां पर हैं, आप उसे नॉन करंट लायबिलिटी में, अदर नॉन करंट लायबिलिटी में, और अकॉर्डिंगली बाद में करंट लायबिलिटी भी लेटर ऑन बन जाती है, तो आप उसको वहां पर दिखाते हो। इसको आप हमेशा फेयर वैल्यू पर दिखाते हो, और अगर फेयर वैल्यू के चेंजेस आते हैं तो मैंने कहा आप उसे पी एंड एल में डालेंगे। मैंने कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन हमेशा मानी है कैश वाली, इसलिए पी एंड एल बोला है। मैंने एक बात कही थी, कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन अगर शेयर में पेबल हो कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन अगर शेयर में पेबल हो तो ऐसी स्थिति में हम अपने पास उसमें होने वाले चेंजेस को इक्विटी में एडजस्ट करेंगे। <clears throat> I hope आप मेरी बात समझ रहे हैं। बाकी इसके अलावा जो आइटम्स हैं वो मेरे को कोई समझाने वाली आइटम्स नहीं है। जब हमने बात करी थी revaluation of assets and liability, तो मैंने आपसे कहा था पेरेंट कंपनी का रिवैल्यूएशन आप तभी करें if required in question. अगर क्वेश्चन कहता है कि आप अपने पास पेरेंट कंपनी के एसेट्स और लायबिलिटी रिवैल्यू करें तो करें, और अगर रिवैल्यू करेंगे तो if revalue करेंगे, if revaluation done, तो आपको डेफर्ड टैक्स भी एडजस्ट करना पड़ेगा, तो आपको डेफर्ड टैक्स भी एडजस्ट करना पड़ेगा। लेकिन सब्सिडरी पर मैंने आपसे क्या कहा था? मैंने कहा था revaluation is mandatory, revaluation is mandatory. और हाँ, रीवैल्यूएशन के लिए आपके पास एक प्रॉब्लम थी, बताओ क्या प्रॉब्लम है? फेयर वैल्यू चाहिए, तो fair value if given, if given it means we should revalue, it means we should revalue, हमें उसको रीवैल्यू करना पड़ेगा। क्या मुझे उसके साथ डीटीए डीटीएल भी एडजस्ट करने पड़ेंगे? The answer is yes, मुझे उनका डीटीए डीटीएल भी करना पड़ेगा। क्या हमारे सवाल के अंदर मैंने आपको जो भी एक एग्जाम्पल बनाकर दिया है उसमें मैंने ये पॉइंट डाल दिया है? हाँ, मैंने एक एग्जाम्पल दिया है उसमें मैंने ये पॉइंट डाल दिया है ऑलरेडी। <clears throat> अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का ट्रीटमेंट क्यों नहीं होता, मैंने समझाया हुआ नहीं है लेकिन बता देता हूं। अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का ट्रीटमेंट इसलिए नहीं होता because हम स्टॉक को किस पर लेते हैं? एट फेयर वैल्यू। एसेट्स को किस पर लेते हैं? एट फेयर वैल्यू। तो ये ऑलरेडी फेयर वैल्यू पर है, इसका मतलब अनरियलाइज्ड प्रॉफिट इसमें ऑलरेडी फेयर वैल्यू में एडजस्टेड होता है, इसलिए इसे इग्नोर किया जाता है। समझ में आई बात? तो आप अपने, अच्छा ये आप रिवैल्यूएशन किस दिन कर रहे हो? ये रिवैल्यूएशन कर रहे हो ऑन एक्विजिशन डेट। तो आपका एक्विजिशन डेट पर स्टॉक पहले ही रिवैल्यू हो गया तो उसका अनरियलाइज्ड प्रॉफिट डुप्लीकेशन हो जाएगी, इसलिए हम उसको नहीं करते हैं। रही बात इसकी कि इनको हम कैसे करते हैं, इसकी चर्चा हम बाद में करेंगे। हम इसके लिए भी कोई क्वेश्चन ले लेंगे, उस क्वेश्चन में इसको भी डिस्कस करा दूंगा। अभी मैंने इसका कोई क्वेश्चन नहीं लिया हुआ है। यहां तक की बात समझ में आती है? फटाफट से बोलो हाँ कि ना। इसका मैं प्रिंट आउट ले लेता हूं। <clears throat> जयदी आप आगे चले गए, आप 110 पे आ गए। 110 मैंने स्टार्ट नहीं किया अभी।